अगर आपने अभी तक अपने pen card को अधार card के साथ link नहीं करवाया ही तो जल्द ही आपका pen card invalid हो जाएगा बंध हो जाएगा और साथ ही साथ आपको 10,000 रुपी का जुर्बाना भी देना पडशकता है जैसा कि आपको पता होगा कि income tax department की new website e-filling 2.0 launch हो चुका है new website से pen card को अधार card से link करने का process change हो चुका है so guys आज के इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूँ कि कैसे आप अपने mobile phone से ही 2 minute के अंदर अपने pen card को अधार के साथ link कर शकते ही तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते ही चलिए अब हम अपने mobile के chrome browser को open कर लेते हैं और search करेंगे income tax.gov.in जैसा कि देख सकते income tax.gov.in सर्च कर दिये हैं यहाँ पे income tax का website बिल्कुल open हो चुका है दोस्तों देख सकते हैं e-filling 2.0 जैसा कि आप लोग जानते हूँगे income tax का new website e-filling 2.0 लॉंच हो चुका है अब इस website से आपको pen card को अधार कार्ट से link करने का fully process बताएंगे जैसा कि देख सकते हैं यहाँ पे बहुत सरा option show हो रहा है दोस्तों यहाँ पे बहुत सरा विकल्प को upgrade कर दिया गया है तो देख सकते हैं यहाँ बहुत सरा विकल्प यहाँ पे show हो रहा है अब हम आपको बताएंगे कि pen card को अधार card के साथ link कैसे करें link अधार यहाँ पे show हो रहा है link अधार पर click करेंगे link अधार पर click करने के बाद देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे open हो रहा है और open होने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं pen card का number मांग रहा है तो यहाँ पे pen card का number fill करेंगे दोस्तों फिर लीचे अधार नंबर फिल करेंगे, यहाँ पे name as पर अधार जैसा अधार में नाम है वैसा यहाँ फिल करेंगे, फिर mobile नंबर यहाँ पर इंटर करेंगे दोस्तों और check पर किलिक करकी यहाँ पर लिंक अधार पर किलिक करने के बाद यहाँ पर one time password आपकी mobile नंबर पर यहीं successfully जो आपका pain card है आधार कार्ट के साथ लिंक हो जाएगा, तो जैसा कि देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ आ गया है आधार pen linking completed successfully, आपका आधार जो है यह pain card के साथ लिंक हो चुका है दोस्तों, चलिए अब हमें इसको दिखाते हैं कि लिंक हुआ या नहीं, यह क यहाँ पर click करने के बाद pen number भरेंगे दोस्तों, pen number fill करने के बाद यहाँ पर आधार number को fill करेंगे और आधार number को fill करने के बाद अब यहाँ पर view link आधार status पर click करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं, लिखा हुआ आगे है दोस्तों, your आधार pen linking request has been sent to UIDI for wear edition, जैसा कि आपका जो pen card है, यह अधार के साथ link करने के लिए UIBI के साथ भीजा गया है दोस्तों, दोस्तों यदि वीडियो पसंद आए तो हमारे वीडियो को like कर दे, साथे साथ हमारे YouTube चैनल को subscribe कर दे, thanks for watching